डियर स्टूडेंट, आप सभी का Ap Study Commerce and English Guruji channel में स्वागत है। यहाँ पर देखिए, केशव, निर्मल और पंकज लाभ हानि का विभाजन चार अनुपात तीन अनुपात दो के अनुपात में करते हैं। निर्मल अवकाश ग्रहण करता है तथा ख्याति का मूल्यांकन बहत्तर हजार पर किया गया। किस पर किया गया? बहत्तर हजार पर। के, केशव और पंकज भविष्य के लाभों का विभाजन पाँच अनुपात तीन के अनुपात में करने का निर्णय लेते हैं। आवश्यक जनरल प्रविष्टियाँ कीजिए। अ, जब ख्याति को इनके संपूर्ण मूल्य में दर, मूल्य से दर्शाया जाए तथा तुरंत अपलेखित किया जाए। ब, जब ख्याति को फर्म की पुस्तकों में न दर्शाया जाए। दो कंडीशन दिया हुआ, इन दोनों कंडीशन को लेकर के हमको बनाना है। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, पहला जो कंडीशन है उसके हिसाब से हम चलेंगे। तो सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, प्राप्ति अनुपात की गणना करते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ क्या दिया है, पुराना अनुपात चार तीन और दो, केशव, निर्मल और पंकज का। तो हमने लिख दिया यहाँ पे कि दिया है केशव, निर्मल और पंकज का अनुपात करके चार तीन और दो, जिसको हम लिख सकते हैं चार बटे नौ, क्योंकि चार तीन सात दो नौ, नौ भाग में से चार भाग केशव का, तीन भाग निर्मल का और दो भाग पंकज का। इस प्रकार से हमको लिखना है। अब नया अनुपात भी दे दिया है, ये निर्मल क्या हो जा रहा है, निर्मल चला जा रहा है। यहाँ पे प्रश्न में लिखा है कि निर्मल अवकाश ग्रहण करता है, तो निर्मल चला गया, तो निर्मल चला गया, ये वाला जाएगा, तो इस तो बचे कौन, केशव और पंकज, ये दोनों बचे। तो केशव और पंकज का नया भाग भी प्रश्न में दिया पाँच अनुपात तीन, पाँच अनुपात यहाँ पर तीन जो है ये वाले में देखिए पाँच अनुपात तीन दिया हुआ है। तो हमको तो नया अनुपात और पुराना अनुपात दोनों मिल गया, ये नया अनुपात हो गया, पुराना अनुपात। इसी के आधार पे हम क्या ज्ञात करेंगे, प्राप्ति अनुपात निकालें। प्राप्ति अनुपात बराबर नया अनुपात माइनस पुराना अनुपात। तो केशव का नया अनुपात पाँच बटे आठ, पंकज का नया अनुपात तीन बटे आठ, तो पाँच बटे आठ केशव का लिख दिए और पंकज का लिख दिए तीन बटे आठ। अब माइनस है तो माइनस माइनस लगा दिए। अब पुराना अनुपात, तो पुराना अनुपात केशव और पंकज का देखना पड़ेगा। तो ये है केशव का चार बटे नौ, पंकज का दो बटे नौ, तो हमने यहाँ पे चार बटे नौ और दो बटे नौ लिख दिया। अब आठ और नौ का लघुत्तम समवर्तक आएगा बहत्तर, ठीक है। अब बहत्तर को भाग देंगे आठ से, तो आठ निया क्या होगा, लघुत्तम समवर्तक निकालने के लिए आठ और नौ का ऐसे इस प्रकार से कर लीजिएगा। तो ये किससे जाएगा, तो एक तो आठ से ही जाएगा समझिए, और दूसरा तो नौ है तो ये नौ से ही जाएगा, तो नौ अठे बहत्तर, टोटल बहत्तर ही आएगा लघुत्तम समवर्तक यहाँ पे जो लिखे हैं, ठीक। अब आठ निया क्या गया नौ, भागफल नौ का गुणा ऊपर वाला नौ पचे पैंतालीस, उसी पर नौ अठे आठ आएगा, आठ का गुणा ऊपर वाला का आठ चौक बत्तीस, पैंतालीस में बत्तीस जाएगा तो तेरह, तेरह बटे बहत्तर। उसी प्रकार पंकज का भी किए बहत्तर, है ना, आठ नौ दो अठारह नौ तेरह सत्ताईस हो जाएगा, और यहाँ पे आठ दूने सोलह हो गया, तो यहाँ पर कितना आ गया देखो, सत्ताईस में सोलह जाएगा तो ग्यारह बटे बहत्तर आ गया। अतः प्राप्ति अनुपात ये तेरह और ग्यारह ऊपर ऊपर को लिखते हैं तो इसलिए तेरह और ग्यारह, हो गया प्राप्ति अनुपात क्या हो गया, तेरह अनुपात ग्यारह। अब पहला कंडीशन को लेते हैं, जब ख्याति को संपूर्ण मूल्य में से दर्शाया जाए, संपूर्ण मूल्य से दर्शाया गया और तुरंत अपलेखित करने पर। देखो जब हम ख्याति को दर्शाते हैं तो उस समय क्या होता है, उस समय जो है हम यहाँ पे पहला कंडीशन को आप ध्यान रखिएगा, है ना, आप कंफ्यूज नहीं होना। जब ख्याति को इसके संपूर्ण मूल्य से दर्शाया जाए तथा तुरंत अपलिखित किया जाए, यहाँ पर क्या होगा, हम पूंजी प्रविष्टि करेंगे तो यहाँ पे ख्याति का ख्याति खाता विकलन केशव के पूंजी खाता से, निर्मल के पूंजी खाता से और पंकज के पूंजी खाता से, और ये अनुपात क्या होगा, तो वही पुराना अनुपात जो हमने यहाँ पर देखा चार तीन और दो, इसी अनुपात में हमने यहाँ पर क्या कर दिया, इस बहत्तर हज़ार को डिवाइडेड कर दिया, ठीक है, इसको बांट दिया बत्तीस हज़ार, चौबीस हज़ार और सोलह हज़ार। इसका कैलकुलेशन हमने इधर नहीं किया है, आप कर लीजिएगा, ठीक है। बहत्तर हज़ार को आपको बांटना है, ठीक, इस प्रकार से बांट दीजिएगा। अब क्या लिखे हैं यहाँ पे, ख्याति, तो यहाँ पर हम लिखे हैं ख्याति को संपूर्ण मूल्य से पुराने अनुपात में दर्शाने पर, मतलब पुराना अनुपात आपको बता दिया हूँ कौन सा वाला हो गया, चार तीन और दो, इसी में बांट दिए इस पचहत्तर हज़ार को, और हम लिख दिए ख्याति खाता विकलन, ये दर्शा रहे हैं ना, अपलिखित नहीं कर रहे हैं, अपलेखन अलग होता है, दर्शाना अलग होता है। तो ख्याति खाता विकलन केशव के पूंजी खाता, निर्मल के पूंजी खाता, पंकज के पूंजी खाता से, इस प्रकार से हो गया। अब तुरंत दर्शाया और तुरंत अपलिखित करने पर, तो अपलिखित जब करेंगे तो उस समय केशव का पूंजी खाता विकलन, पंकज का पूंजी खाता विकलन ख्याति खाता से, यहाँ पर ख्याति नए अनुपात में अपलिखित करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जब दर्शा रहे हैं और अपलिखित करना है डायरेक्ट, तो वहाँ पे नया अनुपात में हमको क्या करना पड़ेगा, अपलिखित करना पड़ेगा। तो हम लिखेंगे केशव का पूंजी खाता विकलन, पंकज का पूंजी खाता विकलन ख्याति खाता से, और इसको नया अनुपात मतलब यहाँ पर दिया हुआ प्रश्न में नया अनुपात पाँच अनुपात तीन, इसी अनुपात में हमने इसको यहाँ पर बांट दिया, ठीक है। पाँच अनुपात तीन के अनुपात में यहाँ पे बांटा, कौन सा अनुपात में बांटा, पाँच अनुपात तीन, याद रखिएगा, है ना। और उसके बाद हम एक और कंडीशन है जिसके हिसाब से चलेंगे, तो उसके हिसाब से क्या लिखा हुआ है, जब ख्याति को फर्म की पुस्तकों में न दर्शाया जाए, तो नहीं दर्शाया गया तो हम डायरेक्ट इसको क्या कर देंगे, केशव का पूंजी खाता विकलन, पंकज का पूंजी खाता विकलन, निर्मल के पूंजी खाता से। इसको निर्मल के, निर्मल का ख्याति का समायोजन, निर्मल की जो ख्याति है ना उसको तेरह अनुपात ग्यारह के अनुपात में समायोजित करेंगे। ये क्यों होता है, तो ये प्राप्ति अनुपात के हिसाब से हम समायोजित करेंगे तेरह अनुपात ग्यारह, ठीक है, क्योंकि कौन वापस जा रहा है, निर्मल अवकाश ग्रहण कर रहे हैं, तो केशव और पंकज के प्राप्ति अनुपात है उसी अनुपात में हम इसको क्या करेंगे, जो है समायोजित करेंगे। इसलिए चौबीस हज़ार, और ये चौबीस हज़ार कैसे आया, तो हमको यहाँ पर से निकालना पड़ेगा। जो फर्म का ख्याति है ना, यहाँ पर देखिए फर्म का ख्याति कहाँ पर दिया हुआ है, ये फर्म का ख्याति जो है बहत्तर हज़ार दिया हुआ है, है ना। तो इस बहत्तर हज़ार में से हम निर्मल का हिस्सा निकालेंगे तो तीन बटे मतलब तीन बटे नौ हो जाएगा, तो तीन बटे नौ भाग निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर बहत्तर हज़ार में से तीन बटे नौ भाग को हमको निकालेंगे तो ये यहाँ पे हो जाएगा बहत्तर हज़ार गुणित तीन बटे नौ, नौ एकम नौ अठे आठ दो सोलह आठ तिया चौबीस, मतलब आठ हज़ार गुणित तीन करेंगे तो चौबीस हज़ार आएगा। ये देखिए चौबीस हज़ार आया। इसी को हमने इस चौबीस हज़ार को तेरह अनुपात ग्यारह में बांटेंगे तो तेरह हज़ार और ग्यारह हज़ार आएगा। ठीक, ये समझ गए होंगे, क्योंकि तेरह अनुपात ग्यारह मतलब तेरह बटे चौबीस और ग्यारह बटे चौबीस हो जाएगा, तो चौबीस से चौबीस कट जाएगा। इस प्रकार से आपको बनाना है। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, अट्ठारह है। अब क्वेश्चन नंबर उन्नीस को और आगे बढ़ते हैं और समझते हैं। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस में क्या लिखा है देखिए, अपर्णा, मनीषा और सोनिया लाभ का विभाजन तीन, दो और एक के अनुपात में कर, करते हुए साझेदार हैं। मनीषा सेवानिवृत्त होती है तथा फर्म की ख्याति का मूल्यांकन एक लाख अस्सी हज़ार रुपये किया गया। अर्पणा तथा सोनिया भविष्य के लाभों का बंटवारा तीन अनुपात दो के अनुपात में करने का निर्णय लेती है। आवश्यक रोजनामचा प्रविष्टियाँ कीजिए। तो यहाँ पर नया अनुपात दिया हुआ है और यहाँ पे सॉरी यहाँ पे पुराना अनुपात और नया अनुपात दोनों दिया हुआ है। नया अनुपात तीन अनुपात दो, पुराना अनुपात तीन दो और एक है। और फर्म का मूल्यांकन एक लाख अस्सी हज़ार, मनीषा सेवानिवृत्त होती है तथा फर्म की ख्याति का मूल्यांकन एक लाख अस्सी हज़ार रुपया दिया हुआ है। ठीक, और ये किस प्रकार का क्वेश्चन है, तो ये क्या है, इसमें विद्यमान ख्याति नहीं है, ठीक है, सामान्य वाला है। पहले से विद्यमान तो उसको अपलिखित करना पड़ता था, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है। तो हम सिंपल से क्या लिख देंगे, अपर्णा और सोनिया जो भविष्य में लाभों का बंटवारा जो बचे हुए साझेदार उनका खाता विकलन कर देंगे। तो अपर्णा का पूंजी खाता विकलन, सोनिया का पूंजी खाता विकलन, जो साझेदार चला गया उसका खाता समाकलन में डालेंगे। तो मनीषा के पूंजी खाता से अपर्णा का पूंजी खाता विकलन, सोनिया का पूंजी खाता विकलन, मनीषा के पूंजी खाता से। पूंजी प्रविष्टि इस प्रकार से होगी, देख लीजिए। ठीक है, पूंजी खाता से ख्याति का समायोजन तीन अनुपात सात के अनुपात में पुराने साझेदारों के पूंजी खाता में करने पर। अब इसको हमको करने के लिए सबसे पहले हमको यहाँ पर हम जैसा बनाते आ रहे हैं अभी तक वैसे ही बनाएंगे। दिया है क्या, पुराना अनुपात अपर्णा, मनीषा और सोनिया का तीन दो और एक, जिसको तीन बटे छः, दो बटे छः और एक बटे छः लिख सकते हैं। अब इसके बाद नया अनुपात भी दिया हुआ है अपर्णा और सोनिया का तीन अनुपात दो, जिसको तीन बटे पाँच, दो बटे पाँच लिख सकते हैं। प्राप्ति अनुपात बराबर हो जाएगा नया अनुपात माइनस पुराना अनुपात। तो नया अनुपात यहाँ पे तीन बटे पाँच और दो बटे पाँच, तो हमने अपर्णा का तीन बटे पाँच और सोनिया का दो बटे पाँच, अब माइनस का नया यहाँ पे माइनस है तो हमने फार्मूला के हिसाब से माइनस लगा दिया। अब पुराना अनुपात देखेंगे तो पुराना अनुपात देखो तीन बटे छः और सोनिया का एक बटे छः, तो यहाँ पर तीन बटे छः और एक बटे छः यहाँ पे लिख दिया। अब दोनों का लघुत्तम समवर्तक आएगा तीस, पाँच से भाग देंगे इस तीस को तो पाँच छक्के छः, दोनों बारह छः तिया अट्ठारह, उसमें छः पंच छः पाँच तिया पंद्रह बराबर तीन बटे तीस आ गया। उसी प्रकार यहाँ पर भी के लघुत्तम समवर्तक तीस आया, पाँच से भाग देंगे तीस को तो छः आएगा, छः का गुणा ऊपर वाले से करेंगे तो छः दूने बारह, छः से भाग देंगे तो पाँच आएगा, पाँच का गुणा ऊपर वाले से करेंगे तो पाँच एकम पाँच, तो यहाँ पे सात बटे तीस हो गया, बारह में पाँच गया सात, सात बटे तीस। अतः प्राप्ति अनुपात हमारा निकल गया, यहाँ ऊपर में तीन है नीचे में सात है, तो तीन अनुपात सात ये प्राप्ति अनुपात हो गया। अब फर्म की जो ख्याति है वो कितना है, एक लाख अस्सी हज़ार। अब जो साझेदार अवकाश ग्रहण करे उसका नाम है मनीषा, और मनीषा का ख्याति में भाग निकालेंगे एक लाख अस्सी हज़ार में कितना भाग है, तो एक लाख अस्सी हज़ार गुणित दो बटे छः, दो बटे छः कहाँ से लिए, तो ये देखिए दो बटे छः जो पुराना अनुपात में था उसी से लिए दो बटे छः, ठीक है। तो यहाँ पर हमने दो बटे छः भाग निकाला तो आ गया साठ हज़ार। अभी साठ हज़ार की राशि को प्राप्ति अनुपात में अपर्णा और सोनिया का भाग को निकालना पड़ेगा। तो मनीषा के ख्याति में अपर्णा का भाग तो साठ हज़ार का तीन बटे दस कहाँ से आया, तो ये देखिए ये प्राप्ति अनुपात है जिसमें से अपर्णा का तीन और ये किसका सोनिया का सात, तो अपर्णा का तीन बटे दस कर दिए तो अठारह हज़ार और सोनिया का सात बटे दस कर दिए तो बयालीस हज़ार रुपये आ गए। इस प्रकार से आया। और इसी को हमको जो है ये जो है ये राशि है, इसी राशि को हमको पूंजी प्रविष्टि में लिखना पड़ेगा। अपर्णा का पूंजी खाता विकलन, सोनिया का पूंजी खाता विकलन, मनीषा के पूंजी खाता से। और इसी को हमने यहाँ पर देखिए यहाँ पे लिखा अपर्णा का पूंजी खाता विकलन, सोनिया का पूंजी खाता, मनीषा का पूंजी खाता से करके अठारह हज़ार बयालीस हज़ार इधर साठ हज़ार रुपये, ठीक। तो इस प्रकार से जो है इसका पूंजी प्रविष्टि होगा। क्लियर हो गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर एक क्वेश्चन और बचा हुआ है उसको भी थोड़ा समझ लेते हैं। बीस नंबर का जो प्रश्न है वो बचा हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर बीस में देखिए क्या लिखा है। क्वेश्चन नंबर बीस में लिखा है यहाँ पे अ ब अ ब और स एक साझेदार मतलब एक फर्म साझेदार हैं तथा वे पाँच तीन और दो के अनुपात में लाभ हानि का लाभ का विभाजन करते हैं। स फर्म से अवकाश ग्रहण करता है। फर्म की पुस्तकों में ख्याति का मूल्य चालीस हज़ार रुपये है। स के अवकाश ग्रहण करने पर ख्याति का मूल्यांकन तीस हज़ार रुपये किया गया। यहाँ पर जो प्रश्न है वो है पहले से विद्यमान ख्याति, तो पहले से जो विद्यमान ख्याति है वो चालीस हज़ार, बाद में जब अवकाश ग्रहण कर रहा है स उस समय मूल्यांकन किया तो तीस हज़ार रुपये आया।
ख्याति के संबंध में पंजी प्रविष्टि कीजिए तो दो पंजी प्रविष्टि होगा। एक तो पहले वाले का अपलेखन करेंगे इस चालीस हज़ार का, तो तीनों को करेंगे अ ब स को, तो अ का पूंजी खाता विकलन, ब का पूंजी खाता विकलन, स का पूंजी खाता विकलन ख्याति खाता से करके अपलेखित कर देंगे। पाँच तीन और दो के अनुपात में इस चालीस हज़ार को बांट देंगे। दूसरा स के अवकाश ग्रहण करने पर ख्याति का मूल्यांकन तीस हज़ार रुपये किया, तो यहाँ पर स के अवकाश ग्रहण कर रहे हैं मतलब हम स वाले को नीचे लिखेंगे समाकलन में और अ और ब का पूंजी खाता विकलन स के पूंजी खाते से करके इस तीस हज़ार रुपया का जो ख्याति है इसमें स का भाग निकालेंगे। स का जितना भाग रहेगा उसको अ और ब को बांट देंगे। तो चलिए इसको भी हम समझ जाते हैं कि कैसे बनेगा, ये भी सिंपल है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर बीस, पहले पंजी प्रविष्टि को समझना है। पंजी प्रविष्टि क्या होगा, तो पंजी प्रविष्टि में जो है इस प्रकार से लिखना है हमको। क्या लिखेंगे, अ का पूंजी खाता विकलन, ब का पूंजी खाता विकलन, स का पूंजी खाता विकलन, क्या ख्याति खाता से। अ का पूंजी खाता, ब का पूंजी खाता, स का पूंजी खाता विकलन ख्याति खाता से हो गया। अब दूसरा जो पंजी प्रविष्टि होगा वो है अ का पूंजी खाता विकलन, ब का पूंजी खाता विकलन, स के पूंजी खाता से। यहाँ पे स के ख्याति की राशि का समायोजन करने पर। अब ख्याति का अपलेखन, तो पाँच तीन और दो पहले वाले का हमने पाँच और तीन और दो के अनुपात में, तो देखो अ का चालीस हज़ार में पाँच बटे दस भाग, ब का चालीस हज़ार में तीन बटे दस भाग और अ का स का चालीस हज़ार में दो बटे दस। यहाँ पाँच तीन आठ दो दस, दस भाग में से पाँच भाग अ का, ब का तीन और स का दो। इस प्रकार से बारह है, बीस हज़ार, बारह हज़ार और आठ हज़ार निकल गया। अब एक चीज़ और निकालना है, ये वाला, ये समायोजन के लिए हम क्या करते हैं, प्राप्ति अनुपात की गणना करते हैं। तो हम फिर लिखेंगे दिया है नया अनुपात यहाँ पर, लेकिन एक चीज़ और ध्यान देना है कि प्रश्न में केवल पुराना अनुपात दिया है, प्रश्न में केवल पुराना अनुपात यहाँ पर दिया है। यहाँ पे कहीं पर भी नया, जैसे इस प्रश्न में दिया था कि भविष्य में लाभों को तीन अनुपात दो में बांटेंगे, ऐसा यहाँ पर कहीं पर लिखा नहीं है। तो जब ऐसा रहता है तो जो साझेदार निकल जाता है, जैसे स चला गया तो स का साझेदार का जो हिस्सा उसको हटा दीजिए, तो बचा क्या पाँच और तीन, यही इनका जो है अ और ब का प्राप्ति अनुपात भी होगा। जो ये तीस हज़ार रुपये की ख्याति है उसमें स का हिस्सा निकाल करके हम क्या कर देंगे, उसी के हिसाब से वितरण कर देंगे पाँच अनुपात तीन के हिसाब से। तो यहाँ पर इसी चीज़ को लिखे हैं कि प्रश्न में केवल पुराना अनुपात दिया है, अत अतः स के अवकाश ग्रहण करने पर और ब पुराने अनुपात में ही लाभ का वितरण करेंगे, इसे ही प्राप्ति अनुपात मानकर गणना करेंगे। ये चीज़ें हमने कहाँ से ली? तो ये चीज़ें हमने पिछले चैप्टर से ली। यहाँ पर से देखिए, जब प्रश्न में नया लाभ हानि अनुपात ना दिया गया हो तो यही मानकर चलते हैं कि पुराने अनुपात, पुराने साझेदार अपने पुराने अनुपात में ही त्याग करेंगे या प्राप्ति करेंगे। यहाँ पे त्याग में और बगल में प्राप्ति भी लिख लीजिए, प्राप्ति करेंगे, अतः पुराना अनुपात ही त्याग अनुपात या प्राप्ति अनुपात होगा। ये त्याग अनुपात में भी काम आता है, ये ये टिप टिप्पणी और प्राप्ति अनुपात में भी काम आएगा। तो दोनों कंडीशन में इसका जो है उपयोग आप कर सकते हैं। क्लियर है? तो इसीलिए तो यहाँ पर ये देखिए ए बी सी का पाँच तीन और दो और ए बी तो पाँच और तीन, इसी को प्राप्ति अनुपात, इसी को नया अनुपात भी मान सकते हैं। मान लीजिए इसको हम नया अनुपात मानेंगे, ये चला गया, सी चला गया, तो सी चला गया तो सी का हिस्सा हटा दिए तो पाँच अनुपात तीन ही बचेगा। तो अब इसी को प्राप्ति अनुपात मानेंगे या नया अनुपात मानेंगे तो भी देखिए नया अनुपात तो पाँच और तीन आठ, मतलब पाँच बटे आठ लिखेंगे और इसका तीन बटे आठ हो जाएगा। अब पुराना अनुपात पाँच बटे दस हो जाएगा, क्योंकि पाँच तीन आठ और दो दस, तो पाँच बटे दस और यहाँ पे तीन बटे दस। अब इसका भी अस्सी निकालेंगे तो देखिए कितना आ रहा है, दस बटे अस्सी और छः बटे अस्सी। तो यहाँ पे दस और छः, तो इसको अगर कटाएंगे तो दो तिया और दो पंच छः, मतलब पाँच अनुपात तीन। तो यहाँ पे देखिए पाँच अनुपात तीन आया और यहाँ पर भी क्या है, वही पाँच अनुपात तीन है। तो इतना कैलकुलेशन करने की आवश्यकता ही नहीं है, उसी को आपको प्राप्ति अनुपात मान लेना है। जब प्रश्न में नया लाभ हानि अनुपात नहीं दिया है इस स्थिति में, पुराने अनुपात को ही उसमें से जो साझेदार अलग हुआ उसको हटा दीजिए और जो बचा उसी को हमको नया अनुपात भी मानना है और उसी को प्राप्ति अनुपात भी मान लेना है। ठीक, अब फर्म की जो ख्याति है वो है तीस हज़ार, उसमें स का ख्याति में भाग निकाल लेंगे तो तीस हज़ार गुणी दो बटे दस, क्योंकि यहाँ पे देखिए दो भाग है, दो भाग है ना स का, इसलिए हमने यहाँ पे दो बटे दस कर दिया तो कितना आ गया, छः हज़ार रुपये आया। इस छः हज़ार रुपये को ए और बी बांटेंगे तो कौन से अनुपात में बांटेंगे, इसी पाँच और तीन के अनुपात में बांटेंगे। तो देखिए छः हज़ार गुणित पाँच बटे आठ, क्योंकि पाँच और तीन आठ, आठ भाग में से पाँच भाग ए का, तो तीन हज़ार सात सौ पचास, और छः हज़ार गुणित तीन बटे आठ, तो आठ भाग में से तीन भाग बी का, तो हम यहाँ पे बाईस सौ पचास लिख दिए। और इसी को हमको यहाँ पर लिखना है सैंतीस सौ पचास और बाईस सौ पचास को, ये अ का पूंजी खाता विकलन, ब का पूंजी खाता विकलन, स के पूंजी खाता से सैंतीस सौ पचास, बाईस सौ पचास, यहाँ पे छः हज़ार लिख दिए। इस प्रकार से जो है पंजी प्रविष्टि होगा क्वेश्चन नंबर बीस का। बहुत सिंपल है, इसी प्रकार से आपको एक एक करके बारी बारी से सब क्वेश्चन को बना सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, क्योंकि हमने यहाँ तक 20 तक कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट में जो है छिपी हुई ख्याति की गणना से जो संबंधित प्रश्न है उसको देखेंगे, ठीक है। ये छिपी हुई ख्याति की गणना से संबंधित केवल एक और दो ठो क्वेश्चन है, उसी को देख करके हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।